हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको चेहरे और शरीर के रंग को गोरा करने का, त्वचा के सांवलेपन और कालेपन को दूर करने का एक बहुत ही Effective होम रेमेडी बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है त्वचा के सांवलेपन को दूर करने में और त्वचा को खूबसूरत बनाने में। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को जरूर ऑन करें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यह नुस्खा आपके चेहरे और त्वचा को निखारने में बहुत ही ज्यादा कारगर है। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा के रंग में निखार आएगा, साथ ही यह आपके त्वचा के सनटैन को दूर करने में भी बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा जई का आटा एक चम्मच। जई का आटा या फिर इसे जौ का आटा भी बोलते हैं, ये मार्केट में आसानी से आपको मिल जाएगा। जई का आटा हमारी त्वचा के रंग को निखारने में बहुत ही ज्यादा असरदार होता है। इसके इस्तेमाल से त्वचा के रंग में बहुत जल्दी निखार आता है और त्वचा खूबसूरत हो जाती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है एक चम्मच खीरे का रस। खीरे का रस हमारी त्वचा से सनटैन को हटाता है और हमारी त्वचा से दाग धब्बों को दूर करता है। साथ ही यह हमारी त्वचा के रंग को निखारने के साथ साथ हमारी त्वचा को ग्लोइंग भी बनाता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है टमाटर का रस। टमाटर विटामिन सी से भरपूर होता है, जो हमारी त्वचा को निखारता है और त्वचा से दाग धब्बों को दूर करता है। अब इन सारी चीजों को आप अच्छी तरह से मिक्स करके एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लें। आप चाहें तो इसका इस्तेमाल चेहरे के अलावा हाथ पैर या पूरे शरीर पर आप कर सकते हैं। नहाने से पहले आप इसका इस्तेमाल कर लें पूरे शरीर पर, आपके पूरे शरीर की त्वचा निखर जाएगी। इसे आप अपने चेहरे पर, हाथ पैर और गर्दन पर अच्छी तरह से लगाएं। लगाने के बाद इसे सूखने दें। जब ये सूख जाए तो आप इसे रगड़ते हुए छुड़ा लें। उसके बाद नॉर्मल पानी से आप धो लें। यह नुस्खा बहुत ही ज्यादा असरदार है। इसका इस्तेमाल हफ्ते में दो बार जरूर करें, इससे आपको बहुत ज्यादा इफेक्ट देखने को मिलेगा। आपके चेहरे के साथ साथ आपके पूरे शरीर की त्वचा में निखार आएगा और आपकी त्वचा काफी खूबसूरत और ग्लोइंग हो जाएगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप आगे भी मेरे नए टिप्स को देख सकें और बेल बटन को जरूर ऑन कर लें। इससे आप मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप मेरे वीडियोस को देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।